नमस्कार साथियों, मैं धीरज यादव आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। बात करेंगे हम लोग यहाँ पे टारगेट CG S I, यानी कि अब की बार एसआई पार। हमारा जो उद्देश्य है उसकी प्राप्ति के लिए हमें अपनी तैयारी बिल्कुल युद्ध स्तर पर जारी रखनी है और आपकी इसी तैयारी में आपके साथ कदम से कदम मिला करके Competition Community खड़ा दिखाई देगा। तो हम बात करें आपकी सफलता की, तो आपकी सफलता के लिए Competition Community हर संभव प्रयास यूं ही करता रहेगा। इस कड़ी में आज हम यहाँ पे बात करेंगे रीजनिंग के सेशन नंबर टू की। इससे पहले कि अगर हम बात करें तो हम लोगों ने सेशन वन डिस्कस किया, जहां पे हम लोगों ने कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड वेरियस कॉन्सेप्ट्स के बारे में डिस्कस किया और इसके बाद आपके अलग अलग एग्जामों में पूछे गए प्रश्न, जैसे कि हम बात करें एसआई की, हम बात करें कांस्टेबल की, हम बात करें जेल पुलिस की, तो अलग अलग स्टेट से हम लोगों ने क्वेश्चंस को क्या किया, अलग अलग पेपर में पूछे गए प्रश्नों को डिस्कस किया। इसी प्रकार इसी कड़ी में आज हम यहाँ पे वेरियस टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, जैसे कि हमने कोडिंग डिकोडिंग के बाद उन टॉपिक्स, उन कॉन्सेप्ट्स को सीखने के बाद किन किन टॉपिक्स के क्वेश्चंस हम आसानी से बना सकते हैं, इसके ऊपर हम लोगों ने चर्चा की। इसी कड़ी में आज हम यहाँ पे वर्ड्स पर बेस्ड वेरियस टॉपिक्स से पूछे जाने वाले प्रश्नों की चर्चा करेंगे, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना है। तो इसी कड़ी में सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे आज डिक्शनरी ऑर्डर, इसके बाद लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स की हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। हम चर्चा करेंगे यहाँ पे लॉजिकल वेन डायग्राम की। क्लियर। इसी प्रकार अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम लोग डिक्शनरी ऑर्डर के साथ शुरुआत जरूर कर रहे हैं, यानी कि अगर हम बात करें तो डिक्शनरी ऑर्डर में भी आपको शब्दों से संबंधित प्रश्न दिखाई देंगे, लेकिन जो प्रीवियस ईयर में हम लोगों ने टॉपिक डिस्कस किया था, जैसे कि आपका क्लासिफिकेशन की बात करें या एनालॉगी की बात करें, तो वहां पे भी आपके वर्ड पर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, तो उन टॉपिक्स को भी आज हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इंक्लूड करेंगे। तो ऐसा नहीं कि उन टॉपिक्स को हम लोग यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं, वहां पे आपके लेटर के फॉर्मेट या कोडिंग डिकोडिंग के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड जो आपके प्रश्न बनते हैं उनको हम लोगों ने डिस्कस किया, लेकिन टॉपिक आपका सेम हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन का जो टाइप है वो वेरी करेंगे, तो उन टॉपिक्स को भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और इस सेशन में सबसे पहला जो प्रश्न है वो आपको डिक्शनरी ऑर्डर से बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो डिक्शनरी ऑर्डर के लिए मैं एक बार आपको फिर से बता देना चाहता हूं कि डिक्शनरी ऑर्डर में हमें क्या करना होता है, शब्दों को शब्दकोश के अनुसार अरेंज करना होता है, जो कि हम बचपन से ही करते आ रहे थे, यहाँ पे हमें कोई कठिनाई नहीं होने वाली। लेकिन जल्दबाजी के चक्कर में कई बार हम क्या कर देते हैं, गलतियां कर देते हैं, या हम क्या करते हैं पूरा डिटेल में उसको अरेंज करने के चक्कर में समय अधिक ले लेते हैं। तो यहाँ पे अप्रोच आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे आपको पहले तीन एलिमेंट ऑलमोस्ट हर एक वर्ड में या पहले तीन अक्षर हर एक वर्ड में कॉमन दिखाई दे रहे हैं, इसलिए हमें पहले तीन अक्षरों पे बिल्कुल भी ध्यान देने की जरूरत नहीं है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आपको यहाँ पे टू सबसे पहले दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ए दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें तो सब में डी दिखाई दे रहा है। अब डी के बाद अगर हम बात करें तो ई वाले को हम पहले यहाँ पे कंसीडर करेंगे, इसके बाद सब में आई दिखाई दे रहा है, तो आई के बाद हम क्या करेंगे, बी वाले को पहले कंसीडर करेंगे, फिर टी के बाद ए वाले को कंसीडर करेंगे और फिर हम क्या करेंगे, टी के बाद ओ वाले को कंसीडर करेंगे। यानी कि जो सीक्वेंस हमारा बनेगा वो क्या बनेगा, टू के बाद में फाइव बन जाएगा, उसके बाद अगर हम बात करें तो थ्री बन जाएगा, इसके बाद में बन जाएगा फोर और बन जाएगा वन।
यानी कि ये क्या हो जाएगा, प्रॉपर एक सीक्वेंस बनता हुआ दिखाई देगा, two five three four one, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए बात करते हैं फटाफट से अगले पूछे गए प्रश्न की। तो अगले प्रश्न में भी आप देख पा रहे हैं कि शुरू के दो एलिमेंट सभी में क्या है, कॉमन है। हम बात करते हैं जब तीसरे एलिमेंट की, तो सबसे पहले यहाँ पे हमें ई दिखाई दे रहा है, यानी कि वन वाला क्या हो जाएगा, सबसे पहले हो जाएगा, यानी कि दो ऑप्शन हो गए आपके एलिमिनेट। क्लियर, दो ऑप्शन हो गए आपके एलिमिनेट। इसके बाद अगर हम बात करें तो सब में ओ कॉमन दिखाई दे रहा है, ओ के बाद ए वाले को हम प्रायोरिटी देंगे तो एक के बाद आएगा पांच, जो कि दोनों विकल्पों में दिखाई दे रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको डबल ओ के साथ में डी दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आर दिखाई दे रहा है, यानी कि डी वाले को हम क्या करेंगे, पहले रखेंगे। तो वन फाइव के बाद जो फोर वाला है वो क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बाकी को हमें यहाँ पे अरेंज या चेक करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, चलिए मूव ऑन करते हैं फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगले अगर हम प्रश्न की बात करें तो डी आई एस आपको सब में कॉमन दिखाई दे रहा है। इसके बाद यहाँ पे आपको सी दिखाई दे रहा है, यानी कि सबसे पहले हो जाएगा सी, एक ऑप्शन हो गया एलिमिनेट। इसके बाद आपको पांचवा दिखाई देगा, तो इसको भी आपको चेक करने की जरूरत नहीं क्योंकि आपके बाकी के विकल्पों में ये क्या है, कॉमन है। चार और दो की अगर हम बात करें तो चार और दो में आप देख पा रहे हैं कि पहले एस वाला आएगा, यानी कि पहले क्या आएगा, फोर आएगा, ये ऑप्शन भी हो गया आपका एलिमिनेट। इसके बाद दो को हमें चेक करने की जरूरत नहीं है, हमें चेक करने की जरूरत है केवल तीन और एक में। तीन और एक की अगर हम बात करें तो यहाँ पे पहले आ जाएगा आपका एक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए ये हो गई बात डिक्शनरी ऑर्डर की, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे इससे ज्यादा हमें चर्चा करने की आवश्यकता है। बात करेंगे यहाँ पे हम लोग अगले टॉपिक की, जो कि होने वाला आपका वर्ड फॉर्मेशन पर बेस्ड क्वेश्चन। तो वर्ड फॉर्मेशन में हम देखेंगे कैसे हम चुटकियों में क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारा अप्रोच यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो चूज, यहाँ पे बोला गया है choose one word which can not be formed. तो ध्यान दीजिए यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा वाला नहीं बनाया जा सकता। ठीक है, तो ये हमें ध्यान देना है कि कौन सा बनाया जा सकता है पूछ रहा है कि कौन सा नहीं बनाया जा सकता पूछ रहा है। अब आप केवल और केवल यहाँ पे अप्रोच पे ध्यान देंगे। अप्रोच की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको केवल और केवल क्या करना होता है, सबसे पहले वॉवेल्स पे ध्यान देना होता है। वॉवेल्स की अगर हम बात करें तो कहीं पे भी आपको यहाँ पे ई दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि ई के साथ में जो वर्ड है वही क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। विद इन सेकंड चुटकियों में अगर आप इस अप्रोच को फॉलो करते हैं and which of the following can not be formed आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो 100 में से 90 टाइम्स वॉवेल पर ही बेस्ड होगा। आसानी से आप वॉवेल से ही क्या कर पाएंगे, वर्ड को एलिमिनेट कर पाएंगे। क्लियर। चलिए मूव ऑन करते हैं फटाफट से अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन आप क्या करेंगे, इंटेलिजेंस में वॉवेल से देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगेन पूछा जा रहा है नहीं बन सकता है, कौन सा वाला नहीं बनाया जा सकता है। तो यहाँ पे आप कहीं भी ए को देख नहीं पा रहे हैं, यानी कि ए के साथ में जो विकल्प होगा जैसा कि ऑप्शन नंबर डी में दिखाई दे रहा है, यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये पर्टिकुलर वर्ड गिवन वर्ड के लेटर्स का यूज करके नहीं बनाया जा सकता। क्लियर। चलिए अब जरूरी नहीं है कि हर बार ऐसा ही क्वेश्चन आपको देखने को मिले, यानी कि which of the following can be formed भी आपसे पूछा जा सकता है, जैसा कि अगले प्रश्न में आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर।
तो अगर हम बात करें मेजरमेंट की, तो फटाफट से यहाँ पे हम क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। और ऐसे प्रश्नों में आपको विशेष ध्यान ये देना रहता है कि अगर वॉवेल कॉन्सोनेंट का कॉन्सेप्ट नहीं देख रहे हैं तो हम क्या करेंगे, किसी भी लेटर के रिपीटिशन को ध्यान से देखेंगे। जैसे यहाँ पे एस आपको डबल दिखाई दे रहा है, तो क्या इसमें कहीं डबल एस है, तो डबल एस नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, एलिमिनेट हो जाएगा। फिर डबल एम दिखाई दे रहा है लेकिन एम आपका डबल है, तो ये एलिमिनेट हम नहीं करेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ कहीं भी आपको एल नहीं दिखाई दे रहा, तो ये हो जाएगा आपका एलिमिनेट। मास्टर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपका M A S T E R, M A S T E R, यानी कि मास्टर आपका बनाया जा सकता है। समिट की अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पे कहीं भी आई दिखाई नहीं दे रहा, ये भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए फटाफट से बात करेंगे अगले प्रश्न की, एनवायरमेंट की। एनवायरमेंट की अगर हम बात करें तो पूछा है कौन सा वाला यहाँ पे फॉर्म किया जा सकता है, ठीक है, कौन सा वाला बनाया जा सकता है। तो मैंने कहा रिपीटिशन ऑफ लेटर की जब हम बात करेंगे तो डबल एम भी दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको डबल एम दिखाई दे रहा है, जबकि वर्ड में आपको डबल एम देखने को नहीं मिल रहा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो डबल एन देखने को मिल रहा है, लेकिन वर्ड में भी आपको डबल एन देखने को मिल रहा है, या दो से ज्यादा बार एन आपको देखने को मिल रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें तो डबल टी आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ये वाला हो जाएगा एलिमिनेट। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे भी आपका डबल एन है, साथ ही साथ डबल ई है, तो दोनों आपको यहाँ पे दो या दो से अधिक बार देखने को मिल रहे हैं। बचा आपका एमिनेंट, तो देख लेते हैं फटाफट से यहाँ पे इसे बनाया जा सकता है अथवा नहीं। E M I N E N T, बिल्कुल यहाँ पे अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर बी की तो इसको बनाया जा सकता है, जबकि ऑप्शन नंबर अगर हम डी की बात करें तो E N T R A N C E, यानी कि यहाँ कहीं भी आपको ए देखने को नहीं मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। चलिए इमीडिएटली की अगर हम बात करें तो अगेन यहाँ पे पूछा है कैन बी फॉर्म्ड, ठीक है, कौन सा बनाया जा सकता है। तो इमीडिएट की अगर हम बात करें तो फटाफट से यहाँ पे देखेंगे तो एम आपका दो बार आया है, आर आपको देखने को नहीं मिल रहा है, एलिमिनेट। फिर इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे सी देखने को नहीं मिल रहा है, एलिमिनेट। फिर अगर मैं बात करूं यहाँ पे लिमिटेड में आपको L I M E T E D यानी कि बनता हुआ दिखाई देगा। फिर इसके बाद आपको टी यहाँ पे एक ही बार देखने को मिल रहा है, यानी कि ये भी हो जाएगा आपका एलिमिनेट। क्लियर। तो इस प्रकार से आप क्या कर सकते हैं, प्रैक्टिस के साथ क्वेश्चंस को विद इन सेकंड चुटकियों में बना सकते हैं। क्लियर। बात करेंगे यहाँ पे फटाफट से अगले पूछे गए प्रश्न की, जहां पे आपको थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। प्रश्न आप देख सकते हैं यूपी जेल पुलिस की परीक्षा में 2021 में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे अगर हम बात करें विकल्पों में दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द D E N T A I T अक्षरों में से किसी भी अक्षर का कितने भी बार उपयोग करके बनाया जा सकता है, और हमें चुनना है विकल्पों में से, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे अगर ध्यान देंगे तो D E N A I T, D E N A I T के अलावा आपको जो भी एलिमेंट दिखाई दे, आर दिखाई दे गया, एम दिखाई दे गया, एलिमिनेट, डी एफ दिखाई दे गया, एलिमिनेट। इसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे जी भी आपको दिखाई दे गया तो एलिमिनेट। ऑप्शन सेम था, किसी भी आप लेटर से एलिमिनेट कर सकते थे। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ए दिखा, ए है, आई है, एन है, टी है, ई है, डी है, डिटेंड। क्लियर? इसको बनाया जा सकता है। इसको क्यों हमने एलिमिनेट किया? तो यहाँ पे आपको ओ देखने को नहीं मिल रहा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। Clear? Logical sequence of words, logical sequence of words पर जो बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वहां पे हमें किसी भी घटना के क्रम को दर्शाना होता है। जैसे अगर हम बात करें यहाँ पे बर्थ, हमने कहा मैरिज, ठीक है, मैरिज के बाद हमने कहा education, फिर हमने कहा जॉब, ठीक है, फिर हमने कहा डेथ। इस प्रकार से आपको अगर मैं पांच वर्ड दूं और मैं बोलूं कि इनके सीक्वेंस को आप लगाइए, इनका लॉजिकल जो सीक्वेंस है उसको आप अरेंज करिए, तो आप कहेंगे सबसे पहले क्या हो जाएगा, बर्थ हो जाएगा, बर्थ के बाद में हो जाएगा आपका education, education के बाद अब जॉब और मैरिज वाला थोड़ा सा यहाँ पे मुद्दा फंस रहा है। लेकिन आइडियोलॉजी यही कहती है, आइडियल सिचुएशन यही होती है कि पहले आपके पास जॉब हो, फिर उसके बाद आप क्या करें, मैरिज करें, यानी कि बर्थ के बाद education, फिर जॉब, फिर मैरिज, और इसके बाद आपको क्या देखने को मिलेगा, डेथ। यानी कि इसका हो जाएगा प्रॉपर सीक्वेंस। तो बीच में कई बार कॉम्प्लिकेशंस भी आती हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन हमें वहां पे क्या करना होता है, विकल्पों में से क्या चुनना होता है, जो आपका सीक्वेंस होता है उनको हमें चुनना होता है, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्न भी आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो फटाफट से बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन यहाँ पे आपके एग्जाम में अगर मैं बात करूँ तो एमपी सूबेदार एंड एसआई 2017 के एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। बात करेंगे doctor fever prescribe diagnose medicine, और ये प्रश्न केवल इस एग्जाम में नहीं, ये आपको अन्य बहुत सारे एग्जामों में पूछा गया प्रश्न देखने को मिल रहा है। यानी कि इस प्रश्न को बार बार पूछा जाता रहा है। और मोस्ट प्रोबेबली कि हम बात करें जब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की, तो एग्जाम में अगर 10 शिफ्ट हैं अलग अलग, जैसे अगर हम एसएससी वगैरह के एग्जाम की बात करते हैं और क्वेश्चन बन रहा है लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड से, तो कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि बार बार रिपीट किया जा रहा है इस प्रश्न को। कई बार आपको कई अन्य एग्जामों में भी इस प्रश्न को आप देख सकते हैं with date with name of examination, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे doctor fever prescribe diagnose medicine, तो सबसे पहले क्या होगा, फीवर आएगा तब आप जाएंगे डॉक्टर के पास, यानी कि पहले हो जाएगा दो, फिर हो जाएगा एक, फिर डॉक्टर क्या करेगा, डायग्नोस करेगा, उसके बाद प्रिस्क्रिप्शन देगा, फिर आपको क्या देगा, मेडिसिन, यानी कि दो एक चार तीन पाँच, दो एक चार तीन पाँच, ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं फटाफट से अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो इसको भी हमें क्या करना है, एक प्रॉपर सीक्वेंस में लगाना है। सीक्वेंस आपका असेंडिंग ऑर्डर में हो सकता है, डिसेंडिंग ऑर्डर में हो सकता है, डिपेंड करता है कि आपके ऑप्शन किस प्रकार से यहाँ पे दिए गए हैं। तो असेंडिंग ऑर्डर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दिया गया है बाइट, फिर आपको दिया गया है मेगाबाइट, टेराबाइट, गीगाबाइट और किलोबाइट। यानी कि अगर हम बात करें बाइट के बाद जो इकाई आपको देखने को मिलती है वो देखने को मिलती है आपको केबी। क्लियर? केबी के बाद आपको मिलता है यहाँ पे देखने को एमबी, यानी कि जिसको हम मेगाबाइट बोलते हैं।
एमबी के बाद मिलता है आपको जीबी, जिसको हम लोग गीगाबाइट बोलते हैं, और जीबी के बाद मिलता है आपको टेराबाइट, जिसको हम लोग टीबी बोलते हैं, ठीक है। मान लेते हैं इसके बाद का सीक्वेंस अगर आपसे पूछ लेगा तब आप क्या करोगे, तो एग्जाम में अगर इसके बाद का सीक्वेंस पूछेगा तो इसके बाद आपका आता है पेटाबाइट, पेटाबाइट के बाद आता है आपका एक्साबाइट, एक्साबाइट के बाद आपका आता है जेटाबाइट, और एट लास्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा योटाबाइट, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें इसके आगे के सीक्वेंस की, तो इसके आगे के सीक्वेंस पर बेस्ड भी क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। यानी कि दस सौ चौबीस के बी बराबर होता है एक एम बी, दस सौ चौबीस एम बी बराबर होता है एक जी बी, दस सौ चौबीस जी बी के बराबर होता है एक टेराबाइट, और दस सौ चौबीस टेराबाइट के बराबर होता है एक पेटाबाइट, दस सौ चौबीस पेटाबाइट के बराबर होगा एक्साबाइट, फिर इसी प्रकार दस सौ चौबीस के बराबर होगा जेटाबाइट और योटाबाइट, ठीक है, क्लियर। तो आगे का सीक्वेंस भी आप यहाँ पे अरेंज कर सकते हैं। बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो बोला है answer writing, answer book, admit card, question paper, examination form. तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, एसआई के लिए आपने सबसे पहले क्या किया, तो सबसे पहले आपने किया होगा एग्जामिनेशन फॉर्म भरा होगा, यानी कि एग्जाम के लिए अप्लाई किया होगा। एग्जाम के लिए जब हम अप्लाई करते हैं तो क्या होता है, हमारा एडमिट कार्ड आता है, और एडमिट कार्ड आता है जब हम एग्जाम हॉल में जाते हैं तो सबसे पहले हमें क्या दी जाती है, उत्तर पुस्तिका दी जाती है। ध्यान दीजिए, प्रश्न पत्र पहले नहीं दिया जाता, पहले हमें दी जाती है उत्तर पुस्तिका। उत्तर पुस्तिका की अगर हम बात करें, आंसर हमें जिस पे लिखना होता है, जैसे अगर आपने ऑनलाइन एग्जाम भी दिया होगा, बैंक वगैरह के एग्जाम में आप जाते हैं तो पहले आपको रफ शीट दी जाती है। क्वेश्चन आपका बाद में अपीयर होता है, यानी कि एग्जाम स्टार्ट होने के बाद, लेकिन आपको रफ शीट पहले से दे दी जाती है, तो उत्तर पुस्तिका मिल जाएगी। इसके बाद अगर हम बात करें तो आप आंसर लिखते हैं और उसके बाद हम सॉरी उसके बाद आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा, फिर आप क्या करेंगे, आंसर राइट करेंगे। यानी कि सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो पांच हो जाएगा, तीन हो जाएगा, दो हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा आंसर क्वेश्चन पेपर यानी कि फोर, और फिर हो जाएगा आपका वन, यानी कि आंसर राइटिंग क्या होगी, एट लास्ट होगी। तो एक चार दो तीन पाँच, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पांच तीन दो चार एक। आप इस प्रकार से इसको देख सकते हैं, क्लियर। अगले यदि मैं टॉपिक की बात करूं तो लॉजिकल वेन डायग्राम को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। लॉजिकल वेन डायग्राम में क्या होता है, तो लॉजिकल वेन डायग्राम में आपको वेरियस एलिमेंट्स के बीच में वेन आरेख की सहायता से रिलेशन बताना होता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे वेन आरेखों की, तो यहाँ पे बेसिकली आपको 11 प्रकार के वेन आरेख देखने को मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो वो 11 प्रकार के वेन आरेख कौन से हैं, फटाफट से एक नजर हम लोग डाल लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे जब क्या होगा, तीनों वस्तुएं पूर्णतः भिन्न होंगी तो आपको इस प्रकार का वेन आरेख देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे बात करें आम अमरूद केला, तो आम अमरूद केला क्या है, तीनों एक दूसरे से पूर्णतः भिन्न है। इसी प्रकार जब तीनों वस्तुएं आंशिक रूप से एक दूसरे से संबंधित होंगी तो हम इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करते हैं। जब पहली वस्तु दूसरी वस्तु से पूर्णतः संबंधित हो तथा दूसरी वस्तु तीसरी वस्तु से पूर्णतः संबंधित हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे 11 प्रकार के 11 तरीके से वेन आरेख देखने को मिलते हैं, ठीक है। ये हो गया पांच। इसके बाद अगर हम बात करें ये हो गया आपका छः, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ये हो गया आपका सात, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ये हो गया आपका आठ, इसके बाद अगर मैं बात करूं तो ये हो गया आपका, अच्छा इसको मैंने बना लिया है, ठीक है, चलो ये हो गया आपका, ये हो जाएगा आपका नौ, फिर अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा आपका दस, और फिर अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह। तो बेसिकली आपको ये ग्यारह प्रकार के वेन आरेख देखने को मिलेंगे। यहाँ पे तीनों वस्तुएं एक दूसरे से आंशिक रूप से संबंधित है। यहाँ पे पहली वस्तु दूसरी वस्तु से पूर्णतया संबंधित है तथा दूसरी वस्तु तीसरी से पूर्णतया संबंधित है। यहाँ पे अगर हम बात करें जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तथा वस्तु एक और दो वस्तु तीन के साथ में पूर्णतया संबंधित हो। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो जब वस्तु एक और दो वस्तु तीन के साथ में पूर्णतया संबंधित हो लेकिन वस्तु एक और दो के बीच में आपस में कोई भी संबंध ना हो, ठीक है। इसी प्रकार जैसे अब यहाँ पे मैंने कहा मनुष्य, पिता और माता, तो पिता और माता दोनों ही मनुष्य हैं, लेकिन जो पिता है वो अलग है, जो माता है वो अलग है, ठीक है। तो अलग अलग एग्जाम्पल आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो लेकिन वस्तु तीन इन दोनों से पूर्णतया भिन्न हो। यहाँ पे अगर मैं बात करूं जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित है तथा वस्तु तीन इन दोनों से पूर्णतया क्या है, भिन्न है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं जब वस्तु एक वस्तु दो तथा तीन के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो लेकिन वस्तु दो और तीन के बीच में आपस में कोई भी संबंध ना हो। यहाँ पे अगर मैं बात करूं जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तथा वस्तु तीन इन दोनों के साथ पूर्णतया संबंधित हो। जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु दो क्या हो, वस्तु एक के साथ में, जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु दो वस्तु तीन के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो। अगेन यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो जब वस्तु एक वस्तु दो के साथ में पूर्णतया संबंधित हो तथा वस्तु एक और दो वस्तु तीन के साथ में आंशिक रूप से संबंधित हो तो हम इस प्रकार के वेन आरेख का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रश्नों की। प्रश्नों की यदि मैं बात करूं यहाँ पे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे हमें बताना है एनिमल्स, प्लांट्स और रैबिट्स के बीच में संबंध जो कि दिए गए विकल्पों में से बेस्ट क्या कर रहा है, दर्शा रहा है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे खरगोश की, तो खरगोश क्या है, पशु है, यानी कि एक तो क्या होगा, कंप्लीटली संबंधित होगा ही होगा। जबकि हम बात करें पौधे की, तो पौधा यहाँ पे ना तो पशु है ना तो खरगोश है, यानी कि पौधे का संबंध खरगोश और पशु से यहाँ पे नहीं होगा। आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या करेगा, बेस्ट तरीके से रिप्रेजेंट करेगा रिलेशन के, किसके किसके, खरगोश, एनिमल और प्लांट के। तो ये हो जाएगा आपका, ये वाला हिस्सा हो जाएगा आपका खरगोश, ये वाला हिस्सा हो जाएगा एनिमल और ये हो जाएगा प्लांट। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं फटाफट से अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं Which are days, weeks and years. तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे आपको कुछ भी अतिरिक्त बताने की आवश्यकता है, क्योंकि वीक्स में क्या होते हैं, डेज होते हैं, और ईयर्स में डेज भी होते हैं और वीक्स भी होते हैं। यानी कि आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी। काफी आसान सा क्वेश्चन है, तेलंगाना पुलिस एसआई 2018 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। आगे की अगर हम बात करें तो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा से प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है, टूल्स, एक्स और नाइफ। यानी कि अगर हम कुल्हाड़ी या चाकू की बात करें तो दोनों के दोनों क्या है, औजार है, टूल है। यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्यों? क्योंकि कुल्हाड़ी अलग है, चाकू अलग है। मैंने आपको बताया कि जब वस्तु एक और दो वस्तु तीन के साथ में पूर्णतया संबंधित हो, लेकिन वस्तु एक और दो का आपस में कोई भी संबंध ना हो। क्लियर? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की, पुलिस कांस्टेबल, प्यून और पीपल। तो प्यून भी क्या होते हैं, लोग पीपल होते हैं, यानी कि अगर हम बात सॉरी प्यून भी क्या है, लोगों में से ही मिलेंगे और कांस्टेबल भी लोगों में से ही देखने को मिलेंगे। लेकिन जो प्यून है वो अलग है, जो पुलिस कांस्टेबल है वो अलग है। यानी कि अगेन यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स एंड गुआवा। तो गुआवा क्या है, फ्रूट है, जबकि वेजिटेबल क्या हो जाएगी, अलग हो जाएगी। आंसर हो जाएगा आपका option number D. Within second चुटकियों में ये बनाने वाले प्रश्न होते हैं, आवश्यकता होती है तो आपको प्रश्नों के अभ्यास की। और अगर यहाँ पे आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का अभ्यास करते हैं तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट तरीका है, क्योंकि ऐसे एग्जाम्स में जो आपके क्वेश्चन बनते हैं वो बेसिकली आपके किसी न किसी अन्य एग्जाम या रिपीटेड क्वेश्चन बनने की जो संभावना होती है वो ज़्यादा होती है कंपैरिजन टू अदर टॉपिक्स। ठीक है, बात करते हैं यहाँ पे फटाफट से अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न में थोड़ा सा तरीका अलग है प्रश्न को पूछने का। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो आपको बताना है कि इस वेन डायग्राम को बेस्ट कौन सा इलस्ट्रेट कर रहा है, यानी कि ये जो गिवन ऑप्शन है इनमें से आपको बताना है कि इस वेन डायग्राम के लिए कौन सा वाला बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें फादर की और सन की, तो जितने भी फादर है वो ऑब्वियस सी बात है बेटा तो होंगे ही होंगे, तभी वो बाद में जाकर के क्या बने हैं, पिता बने हैं। यानी कि कंप्लीट रिलेशन आपको एक और दो के बीच में यहाँ देखने को मिल रहा है, तो बिल्कुल हो सकता है। लेकिन जब हम बात करते हैं मेल्स की, तो ये फादर हो या फिर सन हो, दोनों के दोनों डेफिनेटली क्या होंगे, मेल होंगे। यानी कि ये ऑप्शन आपका यहाँ पे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। हालांकि इसके लिए जो बेस्ट बनेगा वेन आरेख, उसकी मैं यहाँ पे चर्चा कर रहा हूँ। और आप, आप सभी को कमेंट करके बताना है कि आप सभी में से कितने लोगों ने इन चारों के लिए, इन चारों के लिए सही सही वेन आरेख बनाया था, जो कि मैं यहाँ पे बनाता हुआ चल रहा हूँ। एक मिनट का मैं आप लोगों से टाइम लूंगा फिलहाल के लिए। आ, पावर का यहाँ पे थोड़ा सा इशू है, हो गया, ठीक है, चलिए। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे फादर, सन्स और मेल्स की, तो फादर सारे के सारे क्या होंगे, जो भी फादर है वो डेफिनेटली मेल होंगे।
और जितने भी फादर हैं वो डेफिनेटली क्या होंगे, सन होंगे, ठीक है। तो ये हो गया इसके लिए। बात करते हैं अगला, इलिटरेट इंजीनियर्स और ग्रेजुएट्स। अगर ग्रेजुएट्स हैं तो वो डेफिनेटली क्या होंगे, लिटरेट तो होंगे ही होंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें इंजीनियर्स की तो इंजीनियर्स को भी हम ग्रेजुएट्स की कैटेगरी में रखेंगे। ये हो गया आपका इंजीनियर, ये हो गए आपके ग्रेजुएट्स। तो ज़रूरी नहीं कि हर ग्रेजुएट इंजीनियर ही हो, ठीक है। इसके बाद की अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा आपका, इलिटरेट हो जाएगा, यानी कि अलग हो जाएगा। मदर, मेल्स और सन, यानी कि जो माता है और जो पुत्र है वो सारे के सारे क्या होंगे, मेल होंगे। तो इस प्रकार से यहाँ पे आपका स्ट्रक्चर बनेगा। और एजुकेटेड डॉक्टर्स और मदर्स की अगर हम बात करें तो जितने भी डॉक्टर्स हैं वो डेफिनेटली क्या होंगे, एजुकेटेड होंगे। और आगे की अगर हम बात करें मदर्स की तो कुछ मदर्स भी क्या होंगी, एजुकेटेड होंगी और कुछ मदर्स डॉक्टर भी हो सकती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। तो कमेंट बॉक्स में आप सभी को कमेंट करके बताना है कि आप में से कितने लोगों के बाकी जो तीन बचे हुए विकल्प थे उनके लिए भी सही सही वेन आरेख आप लोगों ने बनाए। क्लियर? चलिए अब वेन आरेख पर जो दूसरे तरीके से प्रश्न पूछा जाता है वो इस प्रकार से पूछा जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं असम पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, which number is in all three figure, कौन सा नंबर तीनों के तीनों फिगर्स में है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं जो नंबर पांच है वो आपका सर्कल में भी है, ट्रायंगल में भी है और रेक्टेंगल में भी है। तो आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात करेंगे फटाफट से अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे पूछा है what is the product of the numbers which are lying only in rectangle, जो केवल और केवल रेक्टेंगल में है। तो यहाँ पे शब्द जो है वो विशेष भूमिका निभाते हैं, आपकी जो लैंग्वेज है वो क्या करती है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ओनली वर्ड दिया गया है यानी कि वो केवल और केवल रेक्टेंगल का हिस्सा होना चाहिए, किसी और का हिस्सा होना नहीं चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक और छह, एक और छह का गुणा करोगे तो यहाँ पे आपको छह ही देखने को मिलेगा। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे आपको ध्यान देने की जरूरत होती है। ये सर्कल मैं बना देता हूं, यहां से आपका ना ये सर्कल बना हुआ है, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो बोला है rhombus, rhombus stands for drivers, यानी कि अगर हम बात करें विषम कोण जो है वो आपके ड्राइवर्स को दर्शाता है। इसके बाद अगर हम वर्ग की बात करें यानी कि ये हिस्सा किसके लिए हो गया, ड्राइवर्स के लिए, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें square stand for government employ, ये हो गया आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए, क्लियर। और सर्कल की अगर हम बात करें, circle stand for diabetic patients, यानी कि ये हो गया आपका डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, क्लियर।
अब अगर हम प्रश्न की बात करें तो how many diabetic patients are neither government employee nor drivers, कितने ऐसे यहाँ पे डायबिटिक पेशेंट हैं जो कि ना तो एम्प्लॉय हैं गवर्नमेंट और ना तो ड्राइवर है, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा थर्टी, यानी कि तीस। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न भी आपको इसी प्रकार देखने को मिल रहा है, सीजी व्यापम पटवारी परीक्षा 2017 में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो बोल रहा है रेक्टेंगल रिप्रेजेंट आर्टिस्ट, ये किसके लिए है? ये आर्टिस्ट के लिए है, कलाकारों के लिए है, ठीक है। आगे की अगर हम बात करें ट्रायंगल की तो ट्रायंगल रिप्रेजेंट्स डॉक्टर, यानी कि ये किसके लिए है? ये डॉक्टर्स के लिए है। और सर्कल की अगर हम बात करें तो सर्कल रिप्रेजेंट प्लेयर्स, ये किसके लिए है? प्लेयर्स के लिए है। क्लियर। अब देखते हैं कि प्रश्न में हमसे पूछा क्या जा रहा है। तो प्रश्न की अगर हम बात करें तो पूछ रहा है how many players are neither artist nor doctors, कितने ऐसे यहाँ पे प्लेयर्स हैं जो ना तो क्या है डॉक्टर है ना तो आर्टिस्ट है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि 25 ऐसे प्लेयर हैं जो ना तो आर्टिस्ट हैं और ना तो क्या है डॉक्टर हैं। आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। फटाफट से मूव ऑन करेंगे यहाँ पे अगले प्रश्न पर। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो एसएससी जेई यहाँ पे लेटेस्ट आप देख पा रहे हैं कि प्रश्न आपको देखने को मिला 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो बोला जा रहा है ट्रायंगल स्टैंड्स फॉर टीचर, यानी कि ये हो गया किसके लिए, टीचर्स के लिए। आगे की अगर हम बात करें टीचर्स इन स्कूल, ध्यान दीजिए टीचर्स इन स्कूल। इसके बाद अगर हम बात करें the circle stands for female teachers, ये किसके लिए है, ये है फीमेल टीचर्स के लिए। और आगे की अगर मैं बात करूं स्क्वायर की तो यहाँ पे बोला जा रहा है, सॉरी रेक्टेंगल है यहाँ पे, तो बोला जा रहा है rectangle stands for trained teachers है, हालांकि स्क्वायर, लेकिन आप उसको रेक्टेंगल भी बोल सकते हैं because every square can be considered as rectangle, ठीक है, ट्रेंड टीचर्स। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे फटाफट से प्रश्नों की। प्रश्न की यदि मैं चर्चा करूं तो पूछा जा रहा है how many trained female teachers are there in the school. एक तो ट्रेंड भी हो, दूसरी क्या हो, फीमेल टीचर हो, और टीचर इन द स्कूल की अगर हम बात करें तो how many trained female teachers are there in the school, तो फीमेल भी हो, ट्रेंड भी हो और साथ ही साथ क्या हो, टीचर भी हो, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पांच, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, जो कि तीनों में क्या है, कॉमन है। बेसिक सी बात यही थी जो तीनों में क्या है, कॉमन है। आगे की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख लेते हैं फटाफट से क्या बोला जा रहा है। तो बोला जा रहा है पेंटागन। पेंटागन की अगर हम बात करें स्टैंड्स फॉर सेलर, यानी कि जो नाविक होते हैं।
आगे की अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है circle stands for female, circle क्या है, फीमेल को रिप्रेजेंट कर रहा है। आगे की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे रॉम्बस स्टैंड्स फॉर इलिटरेट, और ये इलिटरेट लोगों को क्या कर रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। बात करेंगे प्रश्न की, how many female sailors are not illiterate, कितने ऐसे फीमेल सेलर्स हैं जो कि इलिटरेट नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 34 क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्यों? क्योंकि ये फीमेल्स भी है, साथ ही साथ सेलर यानी कि नाविक भी है, लेकिन इलिटरेट नहीं है, ठीक है। तो हमें थोड़ा सा ध्यान देना होता है इन प्रश्नों में, और साथ ही साथ जब लैंग्वेज की हम बात करेंगे तो लैंग्वेज विशेष यहाँ पे भूमिका निभाएगी। और करके क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, आइदर और करके पूछ लिया जाता है, नाइदर नॉर करके पूछ लिया जाता है, तो वहां पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। बात करेंगे अगले प्रश्न की, Which section stands for engineer who are singers as well as dancers, यानी कि सिंगर भी हो साथ ही साथ डांसर भी हो, और हमारा काम आसान हो जाएगा प्रश्न में इस प्रकार से अगर ये डिस्क्राइब किया गया है कि कौन सा सेक्शन इंजीनियरों को दर्शा रहा है, कौन सा सेक्शन सिंगर्स को दर्शा रहा है, कौन सा सेक्शन किसको दर्शा रहा है, गायकों को दर्शा दर्शा रहा है, ठीक है। तो बोला है engineers who are singers as well as dancers, यानी कि तीनों में क्या हो, कॉमन हो, तीनों में कॉमन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे ई, यानी कि आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो करना क्या था, करना हमें वही काम था ऑलमोस्ट, आपने जो भी प्रश्न देखे हमें क्या करना है, अलग अलग आकृतियों में से अलग अलग एरिया को क्या करना है, डिसाइड करना है कि कौन सा एरिया किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सा एरिया सिंगल एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, कौन सा एरिया कंबाइंड एलिमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। इसकी हमें बेहतर समझ होनी चाहिए। बात करेंगे फटाफट से यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं, how many female police officers are also income tax payer. अब पहले हम देखेंगे कि कौन सा वाला शेप, कौन सी वाली आकृति किसको रिप्रेजेंट कर रही है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं हेक्सागन स्टैंड्स फॉर पुलिस, यानी कि ये रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, पुलिस को। सर्कल की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे circle stands for income tax payer, यानी कि हो जाएंगे आपके इनकम टैक्स पेयर। और अगर मैं यहाँ पे स्क्वायर की बात करूं तो स्क्वायर रिप्रेजेंट कर रहा है किसको, फीमेल्स को। क्लियर। अब यहाँ पे पूछ रहा है how many female police officers are also income tax payer, यानी कि सब में क्या हो, कॉमन हो। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं आंसर बनेगा आपको ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नाइन। तो आपने देखे कि अधिकतर जो प्रश्न है वो आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। लेकिन यहाँ पे जो आपका प्रश्न है वो बेसिकली ऑलमोस्ट यहाँ पे आप देख रहे हैं तो कॉमन एरिया की बात कर रहा है जो तीनों में कॉमन है। आपने कई सारे अलग अलग एग्जामों में पूछे गए प्रश्नों को देखा, लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने कहा कि हमें अलग अलग एलिमेंट का अलग अलग एरिया कौन सा है उसकी समझ होनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो वर्ड एनालॉगी, जैसे कि हमने एनालॉगी पर बेस्ड लास्ट सेशन में क्वेश्चंस देखे थे जो कि आपके लेटर्स पर बेस्ड थे, यहाँ पे हम लोग वर्ड एनालॉगी की चर्चा करेंगे। तो पहले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पे बोला जा रहा है स्कूल, फिर आपको एक ब्लैंक दिया गया है, फिर यहाँ पे स्टूडेंट्स है, उसी प्रकार से हॉस्पिटल के बाद में ब्लैंक दिया हुआ है, फिर आपके पेशेंट्स है। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे प्रश्न की, तेलंगाना पुलिस एसआई 2018 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। तो स्कूल में क्या होते हैं? स्टूडेंट्स होते हैं। हॉस्पिटल में क्या होते हैं? पेशेंट्स होते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे दिए गए विकल्पों की। तो स्कूल में अगर हम टीचर के साथ जाएं, स्कूल में अगर हम टीचर के साथ जाएं तो स्कूल में टीचर होता है, फिर स्टूडेंट होते हैं, यानी कि स्कूल, टीचर और स्टूडेंट का जो रोल है, क्या वही रोल यहाँ पे हॉस्पिटल, मेडिसिन और पेशेंट का देखने को मिल रहा है? तो हॉस्पिटल, मेडिसिन और पेशेंट का वो रोल हमें देखने को नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि स्कूल में शिक्षक क्या करता है? शिक्षकों को पढ़ाता है, ठीक है, जबकि मेडिसिन पेशेंट का इलाज नहीं करती है। ठीक है, तो यहां से आपको आंसर क्लियर हो चुका होगा कि यहाँ पे आंसर क्या होगा। आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि स्कूल में जिस प्रकार से टीचर क्या करता है, स्टूडेंट्स को पढ़ाता है, उसी प्रकार से हॉस्पिटल में डॉक्टर क्या करता है, मरीजों का इलाज करता है। बाकी के ऑप्शंस आप एलिमिनेट करके भी इस प्रश्न को बना सकते थे। तो दोनों ही तरीके यहाँ पे आपके पास अवेलेबल हैं, जो तरीका आपको बेहतर लगता है उस अप्रोच से आप यहाँ पे प्रश्न को हल कर सकते थे। काफी इजी सा क्वेश्चन है। पटना जिस प्रकार से बिहार की राजधानी, उसी प्रकार से भोपाल आपके मध्य प्रदेश की राजधानी, यानी कि आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। प्रश्न पूछा गया था आपका राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में। यूपी जेल पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, सर्कल में होता है सरकमफ्रेंस, तो पॉलीगन में क्या होता है? तो पॉलीगन में होता है आपका पेरीमीटर। काफी आसान सा प्रश्न है, ठीक है। और कई बार हम क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं हिंदी और इंग्लिश को लेकर के कि यहाँ पे आपके जो इंग्लिश के शब्दावली है उसको हिंदी में भी इसी प्रकार से लिख दिया गया है। और इसीलिए मैं जब बहुत सारे चैप्टर्स आप लोगों को पढ़ाता हूँ तो आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि कोशिश करिए कि दोनों ही भाषाओं में आपको क्या हो, पर्टिकुलर अगर हम रीजनिंग की बात करें तो आपको किसी भी टॉपिक का विशेष ज्ञान जो है वो किसमें हो, दोनों ही भाषाओं में हो तो बेहतर है, जिससे आप एग्जाम में इस प्रकार से पूछे गए प्रश्नों में कहीं भी कंफ्यूज ना हो। क्योंकि कई बार अगर हम बात करें ब्लड रिलेशन वगैरह की भी, तो वहां पे भी आपको brother in law, sister in law इस प्रकार से आपको ऑप्शन में देखने को मिलता है। ठीक है, तो लैंग्वेज पर बेहतर कमांड आपकी दोनों ही लैंग्वेजेस में होनी चाहिए, चाहे अगर हम बात करें हिंदी की, हम बात करें इंग्लिश की। ठीक है, तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो टेलर के पास क्या होता है? निडल होता है। ठीक है, तो प्लम्बर के पास क्या आपको देखने को मिलेगा? प्लम्बर के पास लकड़ी, टैप्स, यानी कि टेलर का जो कहीं ना कहीं निडल है वो क्या है? टूल है। ठीक है, टेलर निडल को एज अ टूल यूज करता है, तो प्लम्बर एज अ टूल किसको यूज करेगा? क्या नल को वो एज अ टूल यूज करता है? नहीं। यहाँ पे हो जाएगा रेंच, यानी कि पाना आपका राइट आंसर। प्लम्बर के पास क्या होता है? रेंच या फिर पाना होता है एज अ टूल। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
ज्वाइन ब्रेक, यानी कि अगर हम बात करें विपरीतार्थक शब्द या आप बोल सकते हैं एंटोनिम्स आपको देखने को मिल रहे हैं। यूपी जेल पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, यानी कि इन अगर हम टॉपिक्स के वेटेज की बात करें तो आप बार बार देख रहे हैं कि इन टॉपिक्स से आपको क्वेश्चन देखने को मिले, वेरियस एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिले, ठीक है। तो यानी कि अगर हम मैरिज की बात करें तो शादी भी क्या है, एक बंधन है, एक जुड़ाव है, जिसका अगर हम बात करें डाइवोर्स क्या हो जाएगा अलग करने के लिए, यानी कि अगर हम बात करें ज्वाइन कर, कर, का अपोजिट जो है यहाँ पे क्या है, ब्रेक है, उसी प्रकार मैरिज के साथ में यहाँ पे जो डिवोर्स है वो गिवन ऑप्शन में से आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आर्किटेक्ट क्या करता है, बिल्डिंग बनाता है, तो ऑथर किसके लिए होगा, ऑथर होगा आपका बुक्स के लिए, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा मुझे डिस्क्राइब करने की आवश्यकता नहीं है। गायनकोलॉजी, ठीक है, तो यहाँ पे जब आप रूट वर्ड पढ़ेंगे तो गाइन का मतलब ही क्या होता है, महिला से संबंधित होता है, फीमेल से संबंधित होता है, यानी कि गाइनको जो लॉजिस्ट होते हैं वो वुमेन्स के डॉक्टर को बोला जाता है। हिमेटोलॉजी जो है वो ब्लड की स्टडी को बोला जाता है हिमेटोलॉजी, ठीक है। तो इस पर बेस्ड मैंने आप लोगों को वेरियस स्टडीज या अगर हम बात करें कलेक्टिव नाउन्स, ठीक है, या अगर हम बात करें तो प्लूरल्स, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स, तो ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिल सकते हैं। तो थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे एक नजर डालेंगे वेरियस स्टडीज पर, फटाफट से देख लेते हैं। तो बॉटनी स्टडी ऑफ प्लांट्स है, जूलॉजी स्टडी ऑफ एनिमल्स है, फिर आपका पैथोलॉजी है, डिजीजेस, वायरोलॉजी, वायरसेस। तो देखो इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपका यहीं से क्या हो जाता है, हल हो जाता है। फिर हर्पेटोलॉजी है, amphibians, ornithology, study of birds, बार बार पूछा गया ये प्रश्न है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। इसी प्रकार से अगर हम बात करें यहाँ पे एंथ्रोपोलॉजी, तो एंथ्रोप का मतलब ही अगर आप रूट वर्ड पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि एंथ्रोप का मतलब ही क्या होता है, मानव विशेष से या मानव समुदाय से होता है, ठीक है, एंथ्रोप। इसी प्रकार इंटीमोलॉजी, स्टडी ऑफ इंसेक्ट्स, ये भी आपकी परीक्षा में बार बार पूछा गया प्रश्न है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे लिथो फिजिकोलॉजी, फिर आपका कार्डियोलॉजी, स्टडी ऑफ हार्ट्स, ये तो पता ही है। हेमेटोलॉजी जो कि आपको देखने को मिला, ये भी आपकी परीक्षा में पूछा गया ही प्रश्न है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है मैं उसको यहाँ पे फटाफट से देख ले रहा हूँ, बाकी आप इसको नोट डाउन करके लिख सकते हैं। ब्रोमेटोलॉजी स्टडी ऑफ फूड्स है, फिर ओडोंटोलॉजी, ठीक है, स्टडी ऑफ टीथ है, इसको आप पढ़ सकते हैं, यहाँ से भी प्रश्न आपको देखने को मिला है। कैंसर की स्टडी को क्या बोलते हैं, ऑन्कोलॉजी बोलते हैं, यहाँ से भी आपको प्रश्न देखने को मिला है, ठीक है। ऑप्थेल्मोलॉजी की अगर हम बात करें तो ऑप्थो करके आपका एक आई केयर कंपनी है जो कि क्या करती है, आई ड्रॉप्स वगैरह बनाती है, तो वहाँ से भी आप इसको अगर आप जानते होंगे तो आपको पता होगा कि ऑप्थेल्मोलॉजी जो है वो स्टडी ऑफ क्या होता है, आईज होता है। इसी प्रकार लिथोलॉजी, तो लिथ एज हम लोगों ने पढ़ा ही है ऑलरेडी, तो लिथ का मतलब क्या होता है, रॉक्स से होता है, यानी कि रॉक्स का अध्ययन, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ जो इंपॉर्टेंट थे उनको मैंने मार्क करा दिया है, बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं। पेडोलॉजी स्टडी ऑफ सॉइल, यहाँ से भी आपको प्रश्न देखने को मिला है, ठीक है।
तो आप इसको नोट डाउन करके लिख सकते हैं। तो आई होप कि आपको विजिबल होगा और नहीं भी है तो इसका Pdf हम आपको मिल जाएगा, ठीक है। बात कर लेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो सिग्नल पर ट्रैफिक क्या करता है? रुकता है, ठीक है, सिग्नल पर ट्रैफिक रुकता है। उसी प्रकार अगर हम बात करें डैम पर रिवर का पानी कह सकते हो रुकता है। Door, house, lens, light, brake wheel, यानी कि व्हील अगर हम बात करें व्हील को जब ब्रेक लगाएंगे तो व्हील भी क्या होता है, रुकता है। जिस प्रकार सिग्नल पे जब रेड लाइट होती है तो ट्रैफिक रुकता है, यानी कि जो बेस्ट आंसर हो सकता है गिवन ऑप्शन में से वो क्या हो जाएगा आपका option number D. Clear. Odd one out की बात कर लेते हैं। ऑड वन आउट की यदि मैं बात करूं तो यहां पे बोला है हार्ड स्टोन, यानी कि स्टोन जो होता है वो क्या होता है, हार्ड होता है, यानी कि उसकी एक क्वालिटी है। जेंटल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टेंडर यानी कि जो सज्जन है, सज्जन की अगर हम बात करें तो सज्जन व्यक्तियों में क्वालिटी पाई जाती है। कठोर की अगर हम बात करें यहाँ पे तो पत्थर के लिए बोला जा रहा है, मुलायम ऊन के लिए बोला जा रहा है, और चिकना कांच के लिए बोला जा रहा है, यानी कि यही वाला क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। बाकी सब अलग अलग वस्तुओं से संबंधित यहाँ पे उनके गुणों की बात की जा रही है। क्लियर। अगले की अगर हम बात करें तो हम्बल है, सिविल है, रूड है और पोलाइट है, यानी कि रूड क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, बाकी सब आपके सिमिलर वर्ड्स गिवन है या सिनोनिम्स कह सकते हैं आप। Pond, lake, bridge, tank. Pond और लेक की बात करें तो वाटर बॉडीज होते हैं। टैंक की बात करें तो टैंक में भी हम वाटर स्टोर करते हैं, लेकिन ब्रिज जो है वो आपका वाटर बॉडी नहीं है, या इन तीनों से क्या है, अलग है। आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वेरियस तरीके से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्वेश्चन पूछने की कोई लिमिटेशन नहीं है। जैसे कि लास्ट क्लास में भी आपने देखा है कि रोमन नंबर पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिले, रोमन नंबर भी नहीं छोड़ा, यानी कि रोमन नंबर से भी प्रश्न आपके पूछे जा सकते हैं। तो आपने जो भी अभी तक पढ़ रखा है अपने स्कूल में, कॉलेज में, ठीक है, कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में या किसी भी संस्थान में आपने जो भी किसी भी सब्जेक्ट की पढ़ाई कर रखी है, रीजनिंग का कोई आपका एक निश्चित आयाम नहीं है कि यहीं से आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे। प्रश्न आपके किसी भी सब्जेक्ट से संबंधित हो सकते हैं, किसी भी अध्ययन से संबंधित हो सकते हैं, और आपके द्वारा अर्जित की गई हर एक जानकारी आपको जीवन में सफल बनाने की ओर अग्रसर कर सकती है। तो जीवन में हमेशा सीखते रहना है, हमेशा कुछ ना कुछ नया करने की सोचना है, और जो भी आपकी मेहनत है, जो भी आपकी लगन है उस पर्टिकुलर जानकारी को, उस ज्ञान को अर्जित करने के लिए, वो व्यर्थ नहीं जाएगी, वो कहीं ना कहीं आपको जरूर इस्तेमाल होती हुई दिखाई देगी। जैसा कि आपने यहाँ पे आज देखा होगा कि जो बातें आपने बहुत पहले कभी पढ़ी थी, जिनको आप कभी उतना वेटेज या वैल्यू नहीं देते थे, उन्हीं बातों से रिलेट करके सीधे आपके परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं, ठीक है ना। बात करेंगे यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की, सपोर्ट, हेल्प, एड और हर्ट, यानी कि ये क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है। बाकी तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे आपके पॉजिटिव सेंस में यूज होंगे, जबकि ये नेगेटिव सेंस में यूज हो रहा है, या आप कह सकते हैं कि आप यहाँ पे सिनोनिम्स के तौर पे इन तीनों शब्दों को देख सकते हैं। बात करेंगे अगले प्रश्न की, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। गोभी, पत्ता गोभी, सूरजमुखी और आलू। आलू जमीन के अंदर उगता है, जबकि बाकी के दिए गए तीनों सब्जियां या अगर हम फूल की बात करें तो ये जमीन के ऊपर आपको उगते हुए दिखाई देंगे। तो ये था आज का सेशन। आज के सेशन में आई होप कि आपने काफी कुछ सीखा होगा और इसी प्रकार से हम लोग आगे के भी सेशन में जुड़ेंगे। और आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि आपके पूछे गए प्रश्नों में से कितने प्रश्न सही हुए, साथ ही साथ किन टॉपिक्स को पढ़ने में आपको असहजता हुई, यानी कि उन टॉपिक्स पर आपकी जो कमांड है वो बेहतर नहीं, तो उसके लिए भी हमारे जो सुझाव होंगे आप सभी के लिए वो हम लोग अपने सुझाव आप सभी को प्रोवाइड कराएंगे। साथ ही साथ किसी टॉपिक में अगर आपको कोई समस्या या कोई बात ना समझ में आई हो तो उसको भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके या फिर हमारे Telegram Channel के ग्रुप पर जुड़ करके हमसे डिस्कस कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। क्लियर? Pdf के लिए भी आपको जानकारी दी जा चुकी है कि Pdf आपको कहां पे प्रोवाइड कराया जाएगा। तो इसी प्रकार से और अमेजिंग और इंटरेस्टिंग क्लासेस और सेशंस के लिए जुड़ना ना भूलें Competition Community के साथ। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ और इंटरेस्टिंग और अमेजिंग जानकारी और टॉपिक्स के साथ। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.